हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको डिस्प्ले की फ़िल्म, जिसे polarizer भी बोलते हैं, उसको चेंज करना और उसकी कटिंग करना सिखाऊंगा। ये वीडियो दो पार्ट में होगी, तो इसका नेक्स्ट पार्ट आप ज़रूर देखिए। उसमें मैं आपको कैसे polarizer फिल्म को डिस्प्ले साफ़ करके लगाते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा और कैसे उसकी कटिंग करते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे कटिंग होएगी और कैसे लगेगी। जो फ्रेंड फर्स्ट स्टेप तो ये है कि आपको जो फिल्म उतारने वाला आयरन है उसको आपको कम से कम सात से आठ मिनट, लास्ट दस मिनट उसे हीट पहले करके रखना है। और जहाँ से भी आपकी फ़िल्म कटी है उसको कोने से आपको जगह बना के डालना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये मैं डाल रहा हूँ कोने पे से। आपको ये मेथड यूज़ करना है, आपकी डिस्प्ले बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और मैं सबको सजेशन ये दूंगा कि पहले डायरेक्ट किसी चालू पे करने से अच्छा डिस्प्ले पे आप एक ख़राब डिस्प्ले की फ़िल्म उतार लें किसी फोल्डर की, उससे आपका थोड़ा हाथ रम जाएगा, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, घबराहट नहीं होगी। तो अब तो हम कर लेते हैं, पहले मैं अभी नहीं कर पाता था तो मैं ऐसे ही करता था। तो अब देखो जैसे मैं जगह बना पा रहा हूँ आयरन से, अब जैसे फ़िल्म हल्की सी उठ रही है और आयरन भी अच्छा खासा हीट है। अब ये देखिए जैसे मैंने कोनों पे से, हमेशा ये जो कोने हैं ना, यहाँ से आप फ़िल्म काटनी शुरू करिए, आयरन से उतारनी शुरू करिए। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं जगह बना रहा हूँ जहाँ से मेरा आयरन जा पाए। अब ये आयरन जाने लग गया। अब मैं थोड़ी वीडियो फास्ट कर देता हूँ कैसे मैं इसको काट रहा हूँ। फ्रेंड्स आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जब भी आप आयरन चलाएं बिल्कुल डिस्प्ले का जहाँ हाइड्रो सर्किट होता है, जहाँ फ्लैक्स लगी होती है, उसके नीचे की साइड ना चलाएं। हमेशा मैं, आप देख पा रहे हो मैं कैसे ऊपर की साइड चला रहा हूँ आयरन, ठीक है ना। और मैं ऑन में कर रहा हूँ के बाद में कोई ये ना बोल दें कि भैया ये तो आपने डिस्प्ले बदल दी, ये कर दिया, नहीं जी, मैं बिल्कुल ऑन सेट में कर रहा हूँ। आप देख पा रहे हो बिल्कुल कि मैं ऑन सेट पे, और कुछ लोग सेपरेटर पे रख के भी करते हैं, मैं वैसे नहीं करता, मैं इसको डायरेक्ट करता हूँ और नहीं ख़राब होती डिस्प्ले अगर आपने आयरन अच्छे से हीट कर रखा है। ये देखिए कैसे मैं कर रहा हूँ। नीचे की साइड करोगे तो उसमें डिस्प्ले ख़राब होने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं, मेरे से भी हुई है काफ़ी बारी, ठीक है ना। तो अब ऐसे करोगे तो बिल्कुल भी नहीं होगी। आप देख पा रहे हो कितने आराम से कटिंग हो गई है। 90 परसेंट डिस्प्ले की फ़िल्म उतर चुकी है, ये 10 परसेंट है। अब ये देखिए मैं कितना स्मूथली, जब आपके आयरन की जगह बन जाएगी तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होने वाली। अब जैसे कि ये फ़िल्म उतर ही गई है ऑलमोस्ट, तो मैं आपको इस पर दूसरी फ़िल्म रख के दिखाऊंगा डिस्प्ले कैसे आ रही है, कोई येलो डॉट तो नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। और नेक्स्ट वीडियो में कैसे फ़िल्म चढ़ानी है वो मैं आपको सिखाऊंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नेक्स्ट पार्ट के लिए जुड़े रहें। धन्यवाद।